ब्रुक्स लैब्स बयासी साठ के लेवल पे चार परसेंट की जोरदार तेजी के साथ कामकाज हो रहा है। आ, आपको कैसा लग रहा है किरण जी, इस समय चार्ट स्ट्रक्चर किस लेवल पे कंफर्टेबल होंगे सर आप ट्रेड इनिशिएट करने के लिए ब्रुक्स में?
ब्रुक्स में बेसिकली अभी तो आ, कुछ नहीं करने की सलाह होगी, पर फिर भी एक अच्छा मोमेंटम दिखाई दे रहा है। पचासी का एक लेवल है जो कि फॉलिंग ट्रेंड लाइन वैल्यू है, तो पचासी के ऊपर अगर ये स्टॉक निकलता है तो एक छोटा सा रुझान दिखाई दे सकता है। आज के वॉल्यूम्स बल्कि बहुत अच्छे है, पिछले कई सत्रों के एवरेज वॉल्यूम्स के कंपैरिजन में पहले घंटे में ही उसने उसको क्रॉस कर चुका है। तो प्रोबेबिलिटी है इन ऑल प्रोबेबिलिटीज की पचासी के ऊपर चलता जाएगा और मोमेंटम के बेसिस पे इजीली पचानवे लेवल्स आपको टेस्ट करते नजर आएंगे अगले दो ट्रेडिंग सेशंस के अंदर।
चलिए, लेकिन अब बाजार पे एक पैटर्न है, वो स्टॉक्स जो अभी तक नहीं चले हैं और जहां पर वैल्यूएशंस काफी स्ट्रांग है, बाजार उनको भी चेस कर रहा है। तो आप फंडामेंटल नजरिया भी देखें स्टॉक सिलेक्शन से पहले, चौरासी के लेवल पे दिन के उच्चतम स्तर पे पांच परसेंट के, अब छह परसेंट के सॉलिड गेंस के साथ ब्रुक्स लैब्स, और वैसे भी फार्मा स्टॉक्स काफी एक्टिव है इस मार्केट पे, ब्रुक्स लैब्स पर नजर रखें, वैल्यूएशंस बहुत कंफर्टेबल है इन लेवल्स पे, अब चौरासी के लेवल्स पे कामकाज कर रहे हैं। दूसरा स्टॉक बताया बताया चलिए, दिन के उच्चतम स्तर पे पहुंच गया ब्रुक्स लैब्स,
दूसरा स्टॉक रहेगा इंडोटेक ट्रांसफॉर्मर्स का, ये भी एक अच्छी इन्वेस्टमेंट पिक हो सकती है आने वाले दिनों में। देखिए सब ये शेयर भी अगर आप क्वार्टर फोर नंबर्स देखें तो बेहद साउंड नंबर्स रहे। सो मच तो ऑपरेटिंग फ्रंट पे कंपनी घाटे से मुनाफे में आते हुए दिखी। साथ ही कंपनी के ऊपर एज सच कोई भी कर्ज नहीं है। देखिए अपने आप में एक बहुत बड़ा ट्रिगर होता है कि डेट फ्री कंपनी है, कोई फाइनेंस पेमेंट नहीं है, कोई कर्ज नहीं है, तो वो कोई इशू नहीं है कंपनी के ऊपर। सरप्लस कैश फ्लोज है, एक अच्छी ऑर्डर बुक को कमांड करता है। कंपनी का मुनाफा भी अगर आप देखें क्यू फोर में करीब छह सौ बाईस परसेंट बढ़ा था, तो यानी एक अच्छे रोबस्ट बॉटम लाइन भी कंपनी ने पोस्ट की। नेट प्रॉफिट मार्जिन बेहद स्ट्रांग है और उम्मीद की जा रही है आगे भी मार्जिन इंप्रूव होते हुए दिखेंगे यहाँ से। साथ ही साथ वैल्यूएशन की बात रही तो काफी सस्ते दरों पे शेयर अवेलेबल है। अभी कंपनी एक अच्छी डेढ़ से वन पॉइंट फोर रुपीस की कैश ई पी एस कमांड करता है और यहाँ से अभी तक ऐसा जिसमें कोई रनअप नहीं आया और अब यहाँ से एक अच्छा रनअप आ सकता है। ट्रिगर रहेगा सबसे बड़ा कंपनी के नतीजे, घाटे से मुनाफे में आई है ऑपरेटिंग फ्रंट में, अपने आप में एक अच्छी बात है कंपनी के लिए और इसीलिए I F L मानता है एक अच्छा शेयर है खरीदारी के लिए। आपका लक्ष्य रहेगा इसमें टू सेवेंटी टू का, मध्यम से छोटी अवधि के लिए आप इसमें निवेश करके चल सकते हैं।
बहुत बेहतर दिन के उच्चतम स्तर पे ये भी अब दोनों ही ट्रेड्स जो आपने बताए इन्वेस्टमेंट आइडियाज हैं, फंडामेंटल पिक्स हैं। इंडोटेक ट्रांसफॉर्मर्स दिन के उच्चतम स्तर पे और साथ ही साथ ब्रुक्स लैब्स जोरदार तेजी के साथ कामकाज कर रहे हैं। इंडोटेक पे आपका नजरिया किरण जी?
बहुत ही स्ट्रांग नजरिया है, जिस तरीके फंडामेंटल्स है और उस, उसके बाद जो चार्ट पैटर्न है वो दोनों सहमति देते हैं कि अभी भी डिलीवरी बेस्ड बाइंग करनी चाहिए। डेट फ्री कंपनीज में ट्रेडिंग करना नहीं चाहिए, डिलीवरी के हिसाब से रखना चाहिए। ये साइंस है और सभी को मालूम है, पर फॉलो नहीं करते लोग। पर अगर अभी भी खरीदी करते हैं तो स्टॉप लॉस टू ट्वेंटी का रखना चाहिए। नेक्स्ट रेजिस्टेंस के तौर पे तीन सौ पैंतालीस का लेवल रहेगा और इजीली तीन सौ पैंतालीस के ऊपर हम स्टॉक आते महीनों में देख, देखते नजर आएंगे। चार्ट पैटर्न बहुत ही स्ट्रांग है, तो मेरा मेरे ख्याल से इस इसमें बिल्कुल निवेश करना चाहिए।
जी, आपके रडार पर कौन से दो स्टॉक्स हैं सर जहां पर आप खरीदारी की सलाह देंगे?
T V S motor आज के हिसाब से अगर देखा जाए तो बहुत ही अच्छा चार्ट पैटर्न दिखाई दे रहा है, तो टी वी एस मोटर में मैं Buy करने की सलाह दे रहा हूँ। अगर देखा जाए तो स्टॉप लॉस लगाना चाहिए तीन सौ का और टारगेट के लिए तीन सौ पंद्रह के लेवल्स आते देख, देखने को मिल जाने चाहिए। दूसरा होगा यू पी एल। यू पी एल के चार्ट्स में भी बहुत ही अच्छा रुझान दिखाई दे रहा है, डेरिवेटिव डेटा बहुत स्ट्रांग दिखाई दे रहा है और एक छह सौ चार छह सौ छह का लेवल जो कि बहुत इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस था वो आज क्रॉस होता हुआ अच्छे वॉल्यूम के साथ दिखाई दे रहा है। तो ये एक स्टॉक होगा जिसमें आपके बाइंग करने की सलाह होगी। छह सौ पांच का स्टॉप लॉस लगाना चाहिए और टारगेट के लिए छह सौ पैंतीस आते दो दिनों में देखने को मिल जाना चाहिए।
चलिए, टी वी एस मोटर और यू पी एल ये दो इन्वेस्टमेंट आइडियाज किरण जी की ओर से। लेकिन एन एच पी सी फिलहाल चौबीस पैंतालीस के लेवल पे कामकाज कर रहा है, लगभग पौने एक परसेंट के आसपास की गिरावट है स्टॉक में। पर खबर बड़ी है, जम्मू कश्मीर का किशन गंगा प्रोजेक्ट अब एन एच पी सी के पास ही रहेगा। पहले ये खबरें आ रही थी कि ये प्रोजेक्ट जम्मू कश्मीर सरकार को हैंडओवर किया जा सकता है, हालांकि एन एच पी सी अब इस प्रोजेक्ट का सिर्फ क्षमता विस्तार करेगी। एन एच पी सी के chairman and M D M K M Singh से एक्सक्लूसिव बातचीत की सिल्की सिंह ने, आइए सुनते हैं उनका क्या कहना है।
किशन गंगा जो प्रोजेक्ट है उसमें काफ़ी दिनों से ये न्यूज़ में है, पिछले दस सालों से प्रोजेक्ट के पहले तो लैंड एक्विजिशंस को लेकर न्यूज़ में था, उसके बाद फिर प्रोजेक्ट अब जो बात हो रही है कि स्टेट गवर्नमेंट को ये प्रोजेक्ट दिया जाएगा, तो डिस्कशन का क्या स्टेट है फ़िलहाल, आप उसके बारे में कुछ बताएं।
वो प्रोजेक्ट हमारे पास हैं। उसकी जगह उन्होंने ये ऑफर किया था कि जो उनकी कैपेसिटी है, सॉरी, जो डिमांड है पावर की, अगर वो चाहते हैं तो उनको थर्मल दिया जा सकता है, कोल ब्लॉक अलॉट किया जा सकता है। इसके अलावा जो एन एच पी सी के साथ जॉइंट वेंचर बना है, जिसके साथ है पाकलदुल, कीरू एंड क्वार, तीन प्रोजेक्ट हैं। पाकलदुल जो है हज़ार मेगावाट का है, ऑलरेडी टेंडरिंग प्रोसेस में है, उसके लिए गवर्नमेंट से अप्रूवल क्लियरेंसेस सभी हमारे पास हैं, तो अलॉट हो जाएगा। दो प्रोजेक्ट और हैं, तो with the joint venture the government of J and K already project चल रहा है। आगे चल करके तीन प्रोजेक्ट अगर बनते हैं तो आगे और भी प्रोजेक्ट आ सकते हैं।
लास्ट टू इयर्स तो मानसून काफ़ी पुअर रहा, अब जहां प्रोजेक्शंस इतने पॉजिटिव हैं तो आप किस तरह से देखते हैं पावर जनरेशन जो आपका टारगेट है फाइनेंशियल सेवनटीन के लिए या अगले अगले बारह से अठारह महीनों के लिए, uh, वो कैसा रहेगा?
मोस्टली इन the projects सभी ने रिकॉर्ड जनरेशन किया है। अगर मानसून अच्छा है तो हमारे लिए तो बहुत ही अच्छा है, तो इसलिए किसी तरह की चिंता करने की ज़रूरत नहीं है।
प्रोजेक्शंस क्या है sir?
Projection certainly we are going to achieve at least more than ten to fifteen percent what we have achieved in two thousand fifteen sixteen.
चलिए फिलहाल एन एच पी सी आधे फीसदी के आसपास की गिरावट शो कर है। किरण जी बहुत एन एच पी सी किरण जी बहुत शुक्रिया आपका मेरे साथ जुड़ने के लिए और बाजार पर चर्चा करने के लिए और ट्रेडिंग आइडिया शेयर करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। एक जाते जाते एक स्टॉक मैं आपको बता दूं, अनंतराज इंडस्ट्रीज के बारे में थोड़ी देर पहले बात कर रहा था, वो बारह परसेंट के स्ट्रॉन्ग रिटर्न्स दे रहा है, स्ट्रॉन्ग तेजी और पिछले तीन दिनों के उच्चतम स्तर पे वॉल्यूम्स के साथ खरीदारी हुई है, इसको अपने रडार पर रखें।